नमस्कार दोस्तों जैशनीदेव स्वागत थे आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा बैन आइकोन को प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में सचे दिल से जैशनीदेव जरूर लिखें इससे भगवान शनीदेव आपकी हर मनोकामना अविश्य पूरी कर देंगे चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज राज से पूरे 21 वर्ष तक इस राशी पर धन लुटाएंगे सब स्वयम भगवान शनीदेव जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं जिसे अब इन राशी वालों के जीवन में आने वाली हैं भगवान शनीदेव एकरिपा से अपार खुशियां ही खुशियां भगवान शनीदेव अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कश्ट दूर करने वाले हैं जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों ये खुश नसीब और भागिशाली राशियां कौन कौन सी है जिन पर भगवान शनीदेव आज रात से पूरे 21 वरश तक धन की वरशा करने वाले हैं और ये राशी वाले अब होंगे धन से माला माल इस वीडियो में हम आपको उनी कुछ नसीब और भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि ये वीडियो इन राशिवालों के लिए बहुत ही मैत्वपूर्ण रहने वाला है दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शनीदेव के सची भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दें कमेंट बॉक्स में जै शनीदेव अविश्य लिखे जिसे भगवान शनीदेव का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सके और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें जिसे समय समय पर इसी प्रकार की मैतपूर्ण ज्यानवर्थक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और ये ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें तो बात करते हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राशियों के बारे में भगवान शनीदेव अब पूरे 21 वर्ष तक धन लुटाने वाले हैं और ये राशी वाले होंगे धन से माला माल चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदु धरम में काफी सारी देवी देवताओं की मान्यता है आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम शनीदेव का भी आता है भगवान शनीदेव सरोच न्यायदीश है और भगवान शनीदेव अनुचित कारे करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं शनी देव सूर्य पुत्र और करम फल के दाता माने जाते हैं और आपको बता दे कि मोक्ष को प्रधान करने वाले एक मात्र भगवान शनी देव ही हैं शनी देव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है लेकिन सच बात तो ये है कि शनी देव प्रकृती में संतुलन बना कर रखते हैं और ये सभी प्राणी के साथ उचित न्याय करते हैं शनी देव की क्रिपा जिस इंसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परिशानी नहीं आती जो लोग गलत काम करते हैं पाप करते हैं दूसरों को नुक्सान पहुचाते हैं भगवान शनी देव उनी को दंड देते हैं आपको बता दे कि अब भगवान शनी देव की क्रिपा बारा राश्यों में से कुछ राशी वालों पर होने वाली है जी हां दोस्तों इन राशी वालों पर भगवान शनी देव बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं अब इन राशी वालों के जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी आपको बता दे कि भगवान शनीदेव अब इन राशी वालों पर अपनी अत्यतिक क्रिपा बरसाने वाले हैं जी हां दोस्तों इस प्रभाव से इन राशी वालों के जीवन में अपार खुशियां ही खुशियां आने वाली है दोस्तों आपको बता दे भगवान शनीदेव की विश्येश क्रिपा इन राशी वालों पर होने वाली है भगवान शनीदेव की क्रिपा से इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं इन राशी वालों को भगवान शनीदेव के आशिरव अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों जिन खुशनसीब भागेशाली राश्यों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागेशाली राश्यों पर भगवान शनीदेव की क्रिपा होने वाली है उन खुशनसीब और भागेशाली राश्यों में से जो पहली राशी है वो है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दे कि आपके उपर भवान शनी देव की अपार कृपाद रिष्टी बनी रहेगी जिसे इने धनलाब प्राप्ती होने की संभावना है आपको बता दे इस राशी के लोगों को व्यापार व्यविसाय में व्रिधी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरकी मिलेगी जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथ ही साथ इस राशी के लोगों की आय में व्रिधी होगी जो लोग व्यापारी है उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कार्य को सफलता पूरवक पूरा करेंगे भग्माण शनीदेव की विशेश क्रिपा, मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिसे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले है और आपको अपनी जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां जिसे मकर राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव आपके उपर बेहत प्रसन है आपके मान समान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी मेश राशी वालों जिसकी वज़े से ही समाज में आपकी प्रशन सा की जाएगी और आपको बता दे कि भगवान शनीदेवी क्रिपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं इन अवसरों को प्राप्त करके आप अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दे जो भी आपके रुके हुए कारे थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दें कि जो भी कारे आप शुरू करना चाहते हैं उस कारे में आपको सफलता प्राप्त होगी जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव के आशीरवात से इन राशी वालों के आयके साधनों में व्रिदी होगी जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवात से आपको धन लाब प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे आपके घर परिवार में खुश्नमा माहोल रहेगा साथी साथ आपके कारोबार में व्रिदी होगी सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी अचानक से धनलाब प्राप्ती के योग बन रहे हैं साथी साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अविशे ही सफल होगी भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है समय अब आपके पुर्णता पक्ष में है समय का आप भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दे इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है विरिशब राशी विरिशब राशी वालों को बता दे अब भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपको बहुत जल्द कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे है दोस्तों आपके द्वारा की गई मैनत का अब आपको फाइदा प्राप्त होगा आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती पहले से बैतर होगी आपके रुखे हुए कारे अब सफलता पूर्वक बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जोल बढ़ेगा साथी साथ इस राशी के लोगों को अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जीहां दोस्तों आपको परिवार और जीवन साथी का पूरा सयोग प्राप्त होगा आपकी मदुर्वानी की वज़े से आपके सभी कारे पूरे होंगे अब सफलता पूर्वक आपके सारे कारे पूरे होंगे भगवान शनीदेव जी की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है जिसकी वज़े से आपकी धन समंदर जो भी परिशानिया है वे सभी परिशानिया दूर होंगी और साती साथ जो भी कारिया आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कारिया अब आपके सफलता पूर्वक पूरे होंगे तो आपको बता दे भगवान शनी देव की दुनिया आपका जल्वा देखेगी कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिर्वात से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है कन्या राशी दोस्तों कन्या राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की विश्चेश प्रिपा आपके उपर बनी हुई है कन्या राशी वालों आपको बता दे ना केवल आपको धनलाब होगा बलकि आपके व्यापार में खूब वृदी भी होगी इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ-साथ वेतन विद्धी के पूरे योग बन रहे हैं साथी साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका ये सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा कन्या राशी वालों आपके उपर बन रही है, साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा, धनलाव प्राप्ती के अनेक अवसर कन्या राशी वालों अब आपके उपर बन रहे हैं, साथी स आपके सभी कारे सफलता पूर्वक पूरे होंगे, साती साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं, तो ये योजना भी इनकी अविश्य ही सफल होगी, भगवान शनी देव की आपके उपर कृपाद रिष्टी बनी हुई है, आपके समस्त मनो अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और सफलता की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कण्या राशीवालों आपका जीवन बदल जाएगा, जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो राशी है सिंघ राशी दोस्तों सिंग राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव क्रिपा से आपके लिए समय अब बहुत ही बहतरीन होने वाला है आपको बता दे आपको न केवल मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ मी की जाएगी इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव की क्रिपा आपके उपर बन रही है इसके साथ ही आपको काफी धनलाब भी होगा जहां एक तरफ परिबार में खुश्यों का माहूल बना रहेगा वहें दूसरी तरफ यापार में व्रिधी होगी सिंग राशी वालों अब आपको चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है भगवान शनी देव की क्रिपा आपके उपर बन रही है साती साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ-साथ वेतन वेदी के पूरे योग है सिंग राशी वालों आपको बता थे भगवान शनी देव की क्रिपा से अब आपके लिए धन प्राप्ती के अनेकों अबसर प्राप्त होंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी इसके साथ ही आपकी घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा जो लोग संतान प्राप्ती के इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ती का सुख मिलेगा जिससे घर परिवार में खुश्यां ही खुश्यां होंगी जिहां दोस्तों आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से सिंग राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यां ही खुश्यां प्राप्त होंगी जिससे आपका जीवन बदर जाएगा कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिर्वात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है धनु राशी धनु राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की कृपा से अब आपको बहुत जल्दी ही अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं जी हाँ दोस्तों आपको बता दे आपकी मैनत का अब आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मैनत की है इसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिसे आपकी कुश्यों का ठिकाना नहीं रहेगा आपको बता दें आपके रुके हुए कार्य अब पूरे होंगे भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब समय पर आपकी सारे कार्य पूरे होंगे आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा आपको बता दे कि आप लोगों के उपर भगवान शनीदे की असीम क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदे की क्रिपा से आपकी धन समंदित सभी जो परेशानिया है इस समय अब सब दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे धन में खूब व्रिधी होगी और अनेक प्रफा के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे कि भगवान शनी देव की कृपा आपके उपर विशेश रूप से बन रही है साथी साथ आपको बता दे जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पधनुती के साथ वेतन विधी के भी योग बन रहे हैं आपको बता दे भगवान शनी देव की कृपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समझत परिशानियों का अब अंत होगा और आपको अपनी जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है कुम्ब राशी दोस्तों कुम्ब राशी वालों को बता दे कि भगवान शनी देव की कृपा से आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव आप आपने जो भी मेनत की है उस मेनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साती सा जो भी आपके रुके हुए कार्य थे अब आप सफलता पूरवक पूर्ण होंगे और साती सा जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन दुग बेहत प्रसन है, साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन विदी के योग बन रहे हैं, साथी साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मन चाही नौकरी भी मिलेगी, साथी साथ आपको बता दे यदि आपका कोई पैसा रुपा हुआ है वो पैसा भी आपको जल्दी वापस मिलेगा साथ ही साथ आपके व्यापार में जो भी रुकावटे आ रही है वे रुकावटे खतम होंगी और आपके जीवन में अब खुश्याई खुश्या होंगी कुम्ब राशी वालों आप अपनी जीवन में एक नई खुशी का एसास करेंगे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके ऊपर कुम्ब राशी वालों बन रही है समय आपके लिए पोणता पक्ष में है इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें जीहां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है मिथुन राशी दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके ऊपर बन रही है आपको आने वाले समय में आय और नौकरी में पदोनती मिलेगी प्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक सिती मजबूत होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांतिव आनंद का वातावरन रहेगा आपको कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे व्यावसाय में अचानक लाब होगा और आकस्मक धन प्राप्ती के भी अनेक योग बन रहे हैं भगवान शनीदेव की क्रिपा से मित्वन राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ती होने वाली है जिससे आपके जीवन में होंगी खुशियां ही खुशियां साथी साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरिदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना इनकी अविश्य ही सफल होने वाली है संतान प्राप्ती का भी सुख मिथुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिससे घर परिवार में होंगे खुशियां ही खुशियां कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है समय का भरपूर लाव उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें जी हाँ दोस्तों ये है वो भागिशाली राशियां जिनको भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब अपार खुश्यों की प्राप्ती होने वाली है इन राशी वालों के जीवन में होंगी अब खुशियां ही खुशियां भगवान शनी देव के आशिरवाद से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनीदेव का आशिरवाद आप सभी को प्राप्त हो दोस्तों आपसे अनुरोध है आप कमेंट वाक्स में सची मन से जैस शनीदेव जरूर लिखे और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें